हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं India se Oman travel कर रहे हैं तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या पेपर लग रहे हैं। तो दोस्तों, काफ़ी लोगों को मालूम नहीं है, काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई पीसीआर टेस्ट अभी लग रहा है या नहीं लग रहा है, और जो दूसरा जो है टेबल रजिस्ट्रेशन वो भी लग रहा है या नहीं लग रहा है, और जो इंश्योरेंस है, इंश्योरेंस लग रहा है नहीं लग रहा है। बाकी काफ़ी लोग का कमेंट आ रहा था, मैं सोचा कि चलो इसके ऊपर मैं वीडियो बना लेता हूँ। तो दोस्तों, मैं इसी के ऊपर मैं वीडियो में बताने वाला हूँ कि क्या क्या अभी ओमान जाने पर, क्या क्या प्रवेश करने पर ओमान में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या पेपर लग रहे हैं। दोस्तों दोस्तों आज से छः महीना पहले मैंने एक वीडियो बनाया था। उस वक्त तो सारी फ़्लाइट बंद था, जैसे कि India se Oman जाने के लिए कोई भी फ़्लाइट नहीं था, सिर्फ सिर्फ बंद था फ़्लाइट। तो उस वक्त फ़्लाइट जब चालू हुआ तो मैं एक वीडियो बनाया था। वीडियो को देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी वीडियो आप लोगों द्वारा देखा गया था, और अब भी उस वीडियो में चौवालीस हज़ार व्यूज़ है और एक हज़ार लाइक्स आया हुआ है। आप देख सकते हैं, मैं लगा दे रहा हूँ यहाँ पे ऊपर में स्क्रीनशॉट, आप देख लीजिए दोस्तों। दोस्तों मैं फिर से मैं उसी के ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ कि अगर आप India se Oman प्रवेश कर रहे हैं तो क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या पेपर लग रहे हैं। तो दोस्तों दोस्तों कि ओमान में कोरोना वायरस केसेस काफ़ी कम हो गए हैं। अगर आपको पता नहीं है तो मैं बता दे रहा हूँ, ओमान में कोरोना वायरस के केसेस मात्र एक दिनों के अंदर 105, 110 मात्र इतना ही केसेस आ रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और वो चलिए दोस्तों, फटाफट हम जान लेते हैं कि India se Oman जाने के लिए अभी प्रेजेंट टाइम में फ़िलहाल में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या क्या पेपर लेकर जाना पड़ रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बताएंगे कि जो भी ओमान में अप्रूव वैक्सीन है, यानी कि इंडिया में अगर आप हैं तो इंडिया में कोविशील्ड जो वैक्सीन है ओमान में अप्रूव है। अगर आप कोविशील्ड वैक्सीन इंडिया के अंदर आप लिए हैं तो फर्स्ट ले लिए और सेकेंड लिए हैं, सेकेंड भी ले लिए और सेकेंड लिए हुए चौदह दिन पूरा हो चुका है, तो सिर्फ और सिर्फ आपको वैक्सीन सर्टिफिकेट क्यूआर कोड वाला जीरोक्स आपके पास लेकर आना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का जीरोक्स, मात्र जीरोक्स दो पीस ले लीजिएगा, क्योंकि एयरपोर्ट पर अगर जमा कराएगा तो जमा कर दीजिएगा, एक एक आपके पास रहेगा। ठीक है दोस्तों, दूसरा दूसरा जो टेबल इंश्योरेंस, दोस्तों अभी टेबल इंश्योरेंस भी लग रहे हैं दोस्तों। ओमान में अगर आप प्रवेश कर रहे हैं तो टेबल इंश्योरेंस अभी लाजी में वो लग रहे हैं दोस्तों, तो आप टेबल इंश्योरेंस भी करा लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मात्र दो ही चीज़ लग रहा है दोस्तों। अब ये बता दें दो चीज़ कैंसिल हो गया है, जैसे कि R T P C R test जो बहत्तर घंटा के अंदर का हम लोग पहले करा कर जा रहे थे ओमान, वो कैंसिल हो गए, वो भी आपको पी सी आर टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। और जो दूसरा जो है एक ई मुशरिफ करके वेबसाइट था, उस पर हम लोग अपना R T P C R test और वैक्सीन सर्टिफिकेट अपलोड करते थे और फ्लाइट नंबर ये सब उसमें ऐड करके अपना एक प्रिंट निकालते थे, प्रिंट लेकर जाते थे हम लोग। वो प्रिंट भी निकालने की ज़रूरत नहीं है, उस पर ऐड भी करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, समझ गए ना। तो ये दो कैंसिल कर दीजिए, बाकी जो मैं बताया वही सिर्फ लग रहे हैं। दोस्तों दोस्तों कुछ लोग ये कमेंट करते हैं क्या भाई पासपोर्ट नहीं लगेगा, क्या वीज़ा नहीं लगेगा। तो दोस्तों बता दें आपको कि ये तो मैंडेटरी है दोस्तों, ये तो लगना ही लगना है। तो चलिए दोस्तों, आपको मैं शुरू से ही बता दे रहा हूँ कि इस वीडियो में कि India se Oman अगर जा रहे हैं तो आपके पास क्या क्या ज़रूरी है आपके साथ में लेकर जाना। तो दोस्तों पहला नंबर बता दूँ कि आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए, जो कि पासपोर्ट वैलिड होना चाहिए। दूसरा नंबर पर वीज़ा, दोस्तों वीज़ा भी वैलिड होना चाहिए।
और जो तीसरा नंबर पे दोस्तों है टिकट, आपके पास एक कंफर्म टिकट भी होना चाहिए। और दोस्तों चौथा नंबर पे वैक्सीन सर्टिफिकेट, क्यूआर कोड वाला जीरोक्स आपके पास होना चाहिए। दोस्तों पांचवा नंबर पे travel इंश्योरेंस आपके पास होना चाहिए। ये पांचों डॉक्यूमेंट्स आपके पास रहेगा तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा India se Oman में प्रवेश करने के लिए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।